Hello student, class seven, subject आपका साइंस, चैप्टर नंबर है टेन, नाम है चैप्टर का transformation of substance in organism. ठीक है स्टूडेंट, स्टडी करते हैं चैप्टर की। इसका नाम है हिंदी में ऑर्गेनिज्म में पदार्थों का परिवहन, ठीक है, या ऑर्गेनिज्म में पदार्थों का ट्रांसपोर्टेशन मीन्स इधर उधर या हिलना डुलना या फिर क्या क्या होता है उसमें, ठीक है। तो स्टडी करते हैं इस चैप्टर की। सबसे पहले स्टार्ट होता है हमारा food, water and oxygen are essential elements required by organism for their survive. ठीक है, तो फूड आप लोग जानते ही हैं, भोजन, वाटर पानी को कहते हैं, ऑक्सीजन जो हम सांस लेते हैं, जो ऑक्सीजन या फिर जो एयर हमारे सांस द्वारा हमारे शरीर में अंदर जाती है उसको हम ऑक्सीजन कहते हैं। ठीक है, तो भोजन, पानी और ऑक्सीजन उनके अस्तित्व के लिए जीवों द्वारा आवश्यक तत्व है, या ऑर्गेनिज्म के लिए जीवों को जीवित रहने के लिए भोजन, पानी और ऑक्सीजन आवश्यक है। ठीक है, these elements are transported to various part of the body through a well defined transportation system present in our body. इन एलिमेंटों, हिंदी में कहते हैं एलिमेंट को तत्व, इन एलिमेंटों या एलिमेंट्स के हमारे शरीर में मौजूद एक अच्छी तरह से एक अच्छी तरह से ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम प्रेजेंट होता है। इन एलिमेंट को इधर से उधर आने जाने या एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए हमारे शरीर में ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम उपस्थित होता है। This transport system is responsible for transportation of the substance like food, water, oxygen, medicines, etc. यह ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भोजन, पानी और ऑक्सीजन, दवाओं आदि जैसे पदार्थों को ट्रांसफर करने के लिए जिम्मेदारी रखता है। ठीक है, and also required to carry the waste produce within the body to the organism from where they can be removed.
और शरीर के भीतर या शरीर के अंदर उत्पन्न कचरे को अंगों तक लाने ले जाने के लिए आवश्यक है, जहाँ से उन्हें हटाया जा सकता है। जैसे कि हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, तो हमारी एक बॉडी में किडनी होती है। किडनी का कार्य होता है कि हमारे शरीर में जो ब्लड होता है उस ब्लड से गंदगी को छानना और पेशाब के रूप में या टॉयलेट के रूप में बाहर निकालना, ये होता है किडनी का कार्य। तो इसी तरीके से जो वेस्ट मटेरियल होता है या वेस्ट या बेकार जो प्रोडक्ट होते हैं वो अंग हमारे शरीर से बाहर भी निकाल देते हैं और जो अच्छे होते हैं उनको रख लेते हैं। अब आगे आता है transportation of substance in animals. जानवरों में यह कैसे होता है, ट्रांसफर ये कैसे होता है? तो all the vital functions of the body of some unicellular organism like amoeba and paramecium are formed by only a single cell. ठीक है, तो कुछ एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय यानी कि केवल एक ही सेल के बने हुए हों, एक ही सेल के बने हुए हों। मैं आपको पिछले चैप्टर में भी बता चुका हूं कि सेल हमारे शरीर की फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट होती है। हमारे शरीर की या ह्यूमन बॉडी या एनिमल बॉडी की फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट कहलाती है सेल। ठीक है, तो सेल क्या होती है? फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट, यानी कि हमारे शरीर की इकाई को कोशिका कहते हैं। अब ये होती क्या है? ये किसी भी अंग की सबसे छोटी या सबसे छोटा पार्ट यूनिट कहलाता है। जैसे कि हमारी स्किन है, हमारी जो स्किन है वो भी छोटे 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 पार्ट से मिलकर के बनी हुई है, जिसको हम खाल कहते हैं, स्किन कहते हैं। तो उस स्किन का एक इतना छोटा टुकड़ा जो कि हमें, मतलब एक छोटा सा टुकड़ा लें स्किन का और उसे इतना तोड़ें, इतना तोड़ें कि एक मतलब एक स्थिति उस टुकड़े की ये आ जाए कि हम उसको और हाथों से तोड़ नहीं पाएं। ठीक है, हाथों से उसको तोड़ नहीं पाएं और बहुत कम दिखाई दे, उसी को हम क्या कहेंगे? सेल। ठीक है, समझ में आया? तो इस तरीके से कहते हैं सेल। या फिर जिन चीजों से मिलकर के कोई चीज बनती है उसको हम यूनिट कहते हैं। ठीक है, तो यूनिट हमारी, जैसे कि हमारी खाल बनी हुई है तो हमारी खाल या स्किन की बनी हुई बनी हुई है, उस उसकी जो यूनिट है उसको हम सेल बोलेंगे। ठीक है, तो सम यूनिसेलुलर एक कोशिकीय जीव जैसे कि अमीबा और पैरामीशियम। अमीबा और पैरामीशियम इतने छोटे होते हैं कि हमें अपनी आँखों से दिखाई नहीं देते हैं। इनको देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करना पड़ता है। ठीक है, तो ये एक कोशिका के बने हुए होते हैं। ओके स्टूडेंट, आगे हमारा transportation of substance like oxygen and carbon dioxide is also carried out by the single cell. This is done by simple process of diffusion. तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, तो इस यूनिसेलुलर द्वारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसे पदार्थों का ट्रांसपोर्टेशन भी किया जाता है। ठीक है, आगे है हमारा in some organism, sorry, this is done by a simple process of diffusion. ठीक है, एक साधारण प्रक्रिया द्वारा किया जाता है। In some organism like sponge and hydra circulatory system is absent. ठीक है, स्पंज और हाइड्रा ये भी एक जल में पाए जाने वाले जीव हैं। अमीबा और पैरामीशियम भी जल में पाए जाते हैं। ये अमीबा का चित्र दिया हुआ है, ये हमारे वाटर में मिलता है जो हमें आँखों से नहीं दिखाई देता है। ठीक है, इन्हीं की तरह स्पंज और हाइड्रा है। ठीक है, हाइड्रा का भी एक पौधा होता है और स्पंज का भी। तो इनका कहने का मीन्स है स्पंज और हाइड्रा जैसे कुछ जीवों में संचार प्रणाली अनु-, अनुपस्थित होती है। ठीक है, हाइड्रा जीव है और एक पौधे टाइप का है। ठीक है, ऐसे ही स्पंज है। The water sponge have water canal system. Sponge have water canal system. Sponge में पानी की प्रणाली होती है। और the water when moves inside the body it brings in food and oxygen. जब पानी शरीर में अंदर जाता है तो भोजन और ऑक्सीजन भी ले जाता है साथ में। ठीक है, ये हाइड्रा और स्पंज क्या है, एक तरीके के पौधे हैं, मतलब वो हैं जीव हैं जो पानी में पाए जाते हैं, प्लांट की तरह होते हैं। तो the water when moves, जब इनकी बॉडी में पानी जाता है तो it brings, वह पानी अपने साथ भोजन और ऑक्सीजन को भी ले जाता है। And when it moves out the body it carries away carbon dioxide and water. और जब यह पानी शरीर से बाहर निकलता है तो अपने साथ कार्बन डाइऑक्साइड को भी और वेस्ट मटेरियल को भी, यानी कि खराब पदार्थों को भी बाहर निकाल लेता है। ठीक है, इस तरीके से होता है इनमें transpiration. In complex organism like big animal, trees and humans, diffusion cannot serve the function of transportation of substance because this is very slow process and is effective for a small area only. So human have a circulatory, circulatory system to carry out the transportation of substance in complex organism. Complex means होता है जटिल, हिंदी में कहते हैं इसको जटिल। तो बड़े जानवरों, पेड़ों और मनुष्य जैसे जटिल जीवों में, बिग एनिमल्स मीन्स बड़े जानवरों, पेड़ों और मनुष्यों में या मनुष्य जैसे जटिल जीवों में ट्रांसपोर्टेशन पदार्थों के परिवहन के कार्य की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि यह एक धीमी प्रक्रिया है। क्योंकि यह एक धीमी प्रक्रिया है। ट्रांसपोर्टेशन इज वेरी स्लो, यह एक धीमी प्रक्रिया है, slow process. Is effective for a small area only, यह केवल छोटे एरिया में ही काम करता है। ह्यूमंस हैव सर्कुलेटरी सिस्टम, मनुष्य के पास पदार्थों के लिए ट्रांसपोर्टेशन प्रणाली होती है। मनुष्य के पास सर्कुलेटरी सिस्टम होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए। अब आता है हेडिंग हमारी circulatory system in human beings. जीवित मानव में, मानवों में या जीवित मनुष्यों में circulatory system. The circulatory system of human comprises three major component. ठीक है, जो इनकी जो प्रणाली होती है, जो कार्य होता है, वो तीन चीजों से मिलकर के होता है। जैसे कि फर्स्ट आता है आपका ब्लड, सेकंड है ब्लड वेसल्स और थर्ड है हार्ट। ठीक है, वेसल्स मीन्स कहते हैं रक्तिकाएं, जो हमारे ये नस होती हैं, जिनको हम हिंदी में अपनी भाषा में नस समझते हैं, उनको हम वेसल्स कहते हैं। ठीक है, और हार्ट हृदय से। Next page, तो नेक्स्ट पेज पर आता है आपका ब्लड, ठीक है। तो ब्लड क्या होता है देखिए, blood is the main medium of transportation of materials. It is a red coloured fluid. It is composed of two part. Blood यानी कि खून या रक्त मटेरियल को ट्रांसपोर्टेशन के लिए रक्त का मुख्य माध्यम है। मटेरियल के ट्रांसपोर्टेशन के लिए ब्लड एक मुख्य माध्यम है या मेन मीडियम है। It is red coloured fluid, यह रेड कलर का तरल पदार्थ होता है। It is composed of two part, यह दो भागों से बना होता है। नंबर फर्स्ट आता है लिक्विड पार्ट प्लाज्मा। जो लिक्विड पार्ट होता, पार्ट होता है उसका या ब्लड का जो तरल पदार्थ होता है उसको हम प्लाज्मा कहते हैं। और सेलुलर पार्ट ब्लड सेल्स, और दूसरा होता है सेलुलर पार्ट जो कोशिकाओं का पार्ट होता है उसको कहते हैं हम ब्लड सेल्स, ठीक है। अब स्टडी करते हैं हम प्लाज्मा की। प्लाज्मा क्या है? तो the fluid या प्लाज्मा कैसे हेल्प करता है हमारे ट्रांसपोर्टेशन में? तो the fluid part of the blood is called plasma. खून का या ब्लड का फ्लूइड पार्ट, तरल पदार्थ या तरल भाग प्लाज्मा कहलाता है। रक्त के द्रव हिस्सों को प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। 19% of plasma is water. 90% या 19% प्लाज्मा पानी होता है। It carries carbon dioxide, proteins, enzyme ETC. यह जो प्लाज्मा है यह कार्बन डाइऑक्साइड, प्रोटीन्स और एंजाइम को ले जाता है, कैरी करता है। Is dissolve from in it, जो इनमें घुला घुले होते हैं। Blood cells keep floating in it, और ब्लड सेल्स इनमें फ्लोटिंग यानी कि घूमते हैं, तैरते हैं। अब आता है आपका ब्लड सेल्स। ब्लड सेल्स क्या होता है? तो there are three types of blood cells present in blood. They are, blood cells में तीन प्रकार की ब्लड सेल्स होते हैं। जो नंबर फर्स्ट है आपका red blood cells, number second है आपका व्हाइट ब्लड सेल्स और नंबर थ्री है आपके प्लेटलेट्स, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टडी करेंगे रेड ब्लड सेल्स की, आरबीसी, जो शॉर्ट में इसको कह देते हैं आरबीसी।
Red blood cells are red in colour. Red blood cell colour में लाल होती हैं। This is the reason that they are called red blood cells, क्योंकि यह लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं इसलिए इनका रंग लाल होता है। Reason that they are called, लाल होने के कारण ही इनको रेड ब्लड सेल्स कहते हैं। They contain a red coloured pigment called haemoglobin which impart red colour of them. तो इसका मतलब है कि इसमें लाल रंग का रंग वर्णक होता है जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, जो उन्हें लाल रंग प्रदान करता है। ब्लड का जो लाल रंग है वह हीमोग्लोबिन के कारण है। ठीक है, haemoglobin binds with oxygen and carries it to various body part. Haemoglobin oxygen के साथ बंधता है और इसे शरीर के अलग-अलग पार्ट में या अलग-अलग भागों में ले जाता है। Haemoglobin combined with the oxygen is called oxyhaemoglobin. Oxygen के साथ मिलकर के हीमोग्लोबिन को ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहते हैं। जब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन में मिल जाती है तब उसको हम ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहते हैं। It decomposed to release oxygen wherever oxygen is needed. जहां भी ऑक्सीजन की जरूरत होती है वह ऑक्सीजन छोड़ने का फैसला करता है। जब, अ, हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन होती है तो बॉडी के जिस पार्ट में ऑक्सीजन की जरूरत होगी वो वहीं पर ऑक्सीजन को छोड़ देगा। अब आता है हमारा सेकंड व्हाइट ब्लड सेल्स, श्वेत रक्त कणिकाएँ या श्वेत रक्त या व्हाइट ब्लड सेल्स, जिनको हम डब्ल्यूबीसी कहते हैं। आरबीसी को कहते हैं हम रेड ब्लड सेल और डब्ल्यूबीसी कहेंगे हम व्हाइट ब्लड सेल्स को। ठीक है, white blood cells are colourless cell. जो डब्ल्यूबीसी होती हैं वह कलरलेस, इनका कोई कलर नहीं होता है। They are called the soldier of the body.
इनको हम शरीर का सिपाही कहेंगे, इनको हम शरीर की सिपाही भी कह सकते हैं। Their function is to fight against disease. यह हमारे शरीर में आने वाली बीमारियों से लड़ता है। ठीक है, जो डब्ल्यूबीसी है वह हमारी आने वाली बीमारियों से रक्षा करती है। ठीक है, ये क्या होता है कि जैसे कि कोई वायरस या बैक्टीरिया हम पर अटैक करता है, अटैक करता है तो डब्ल्यूबीसी क्या है, एक साथ मिलकर के उससे लड़ती हैं और उसको भगाती हैं। ठीक है, जैसे कि हमें अगर फीवर आ रहा है तो कभी-कभी क्या होता है कि फीवर जैसे लक्षण हुए लेकिन फीवर आया नहीं और ख़त्म हो गया, तो डब्ल्यूबीसी क्या करती हैं उसी समय उसको फीवर के जो वायरल होता है उसको, अ, उससे लड़ती हैं और उसको भगा देती हैं, तो फिर हमें बुखार नहीं आ पाता। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है कि डब्ल्यूबीसी नहीं भगा पाती और हमें बुखार आ जाता है, फीवर आ जाता है। ठीक है, तो they fight against germ and foreign particle wherever there is infection in the body. ठीक है, शरीर में जहां भी संक्रमण होता है वे कीटाणुओं या कणों से लड़ती हैं। ठीक है, शरीर में जहां भी हमें इन्फेक्शन होगा तो उसी जगह जाकर के ये वहां इन्फेक्शन को भगाएंगी। ठीक है, WBCs reach the site of infection by passing through the walls of blood vessels. WBC रक्त वाहिकाओं या रक्त नलिकाओं की दीवारों से गुजरकर संक्रमण के स्थल पर या इन्फेक्शन के स्थान तक पहुंचती हैं। ठीक है, अब आता है आपका प्लेटलेट्स। ठीक है, देखा होगा कि डेंगू जब होता है तो लोग कहते हैं कि भाई प्लेट गिर गई, प्लेट गिर गई, कि इतनी बची हैं, इतनी बची हैं, तो ये वही प्लेट है। ठीक है, वही होता है। Platelets are the smallest among the blood cells. रक्त की सबसे छोटी या ब्लड की सबसे छोटी सेल्स होती हैं ये cells. They play an important role in blood clotting. इनका जो काम होता है वह होता है थक्का बनाने का या थक्का जमाने का। अब देखिए, थक्का कहते हैं हम इंग्लिश में क्लोटिंग को। अब ये होता क्या है? ये होता है कि जब हम कट जाते हैं, हमारा उंगली कट जाती है या कोई भी बॉडी का पार्ट कट जाता है तो उसमें से ब्लड निकलता है। ठीक है, जब ब्लड निकलता है तो कुछ देर के लिए ब्लड निकलेगा, तीस सेकंड, चालीस सेकंड या एक मिनट या दो मिनट तक। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि एक, अ, उसी ब्लड को एक लेयर बन जाएगी और वह ब्लड रुक जाएगा। ठीक है, तो यही काम होता है प्लेट का कि उसको रोकना।
Wherever there is a wound in the body of blood comes out of it. जहां भी शरीर में घाव होता है उसमें से खून निकलता है और उसको रोकता है, ठीक है। नेक्स्ट है आगे इट प्लेटलेट्स। यह platelets present in the blood react with air from a blood clot and prevent flow of blood from the wound and seal it, ठीक है। देखिए जैसा कि मैंने बताया था, ये वैसे ही बोल रहा है कि कोई भी घाव हो या कोई भी हम कट गए हों, उस स्थान से खून निकलता है। जब खून निकलता है तो उसी खून में प्लेट्स उपस्थित होती हैं और वह एयर में आकर के या रिएक्ट कर कर के हवा के साथ और वहाँ पर एक क्लोट टाइप का या फिर उसको जम जाता है, ठीक है, जिसको और उस घाव को सील कर देता है और आगे खून नहीं निकलता है, ब्लड निकलना बंद हो जाता है। अब आता है हमारा ब्लड वेसल्स, ठीक है। ब्लड वेसल क्या होता है? Tube like structure through which blood flow in our body are called blood vessels. These are of three types. Tube like structure, ये ट्यूब की तरह संरचना होती है जिनमें ब्लड हमारी बॉडी में घूमता है, जिनको हम ब्लड वेसल्स कहते हैं। हिंदी में यदि आपकी भाषा में बोलें तो इसको नस कहते हैं, ठीक है। दीज आर थ्री टाइप, ये तीन प्रकार की होती हैं, आर्टरीज, वीन्स और कैपिलरीज, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टडी करेंगे आर्टरीज की, ठीक है। देखिए आर्टरीज को हिंदी में कहते हैं धमनियां, ठीक है। तो arteries carry oxygenated blood from the heart to different part of the body. तो आर्टरीज हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन युक्त ब्लड लेकर के जाती है। जिस ब्लड में ऑक्सीजन मिली हुई होती है उनको विभिन्न भागों में लेके जाती है। The heart pump blood in the arteries directly at high pressure. Heart means कहते हैं दिल को या हृदय को, ठीक है। तो हृदय सीधे ज्यादा प्रेशर में धमनियों को ब्लड देता है, धमनियों को रक्त पंप करता है, ब्लड को पंप करता है। They don't have to bear any pressure as the heart does not pump blood in veins.
आर्टरीज में उस दबाव को सहन करने के लिए मोटी और लोचदार दीवारें होती हैं, ठीक है। ये बहुत हार्ड होती हैं जो हृदय के उस प्रेशर को सहन कर लेती हैं। और ये हो गया इसका, they don't have bear any pressure, heart does not pump in veins. और वीन्स जो होती हैं, वीन्स, उनको कोई भी प्रेशर नहीं सहना पड़ता, ठीक है। ये थोड़ी कमजोर होती हैं। Blood is impure rich carbon dioxide. Sorry, हम लोग आर्टरीज को पढ़ रहे थे, मैं नीचे पहुंच गया, ठीक है। तो यहाँ आर्टरीज दी है, इसकी जो दीवारें होती हैं मोटी होती हैं और प्रेशर सहन करने के लिए होती हैं, ठीक है। तो you can feel the beating, beating या throbbing, it is called pulse. जब हम फील करते हैं धड़कना या फिर उछलना तो उसको कहते हैं पल्स। हम यहाँ पर अपने हाथ पे डॉक्टर के पास जाते हैं और ऐसे डॉक्टर पकड़ के देखता है, ठीक है। तो ये क्या है, हल्की हल्की उछलती है, ठीक है। तो इसी को हम <clears throat> arteries बोलेंगे या पल्स बोलेंगे, इसको कहते हैं हम पल्स, पल्स रेट, ठीक, समझ में आया। अब आता है आपका second veins. Veins carry deoxygenated blood from different part of the body to the heart for oxygenation, ठीक है। तो वीन्स क्या होती है, वीन्स को हिंदी में नस वो बोलते हैं, सिराएं, ठीक है। उसको बोल रहे थे हम धमनियां और इसको बोलते हैं हिंदी में शिराएं। तो शिराएं या वीन्स शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन के लिए शिराओं में रक्त ले जाती है। This blood is impure of rich in carbon dioxide. यह ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड में अशुद्ध होता है। इस ब्लड में क्या होता है कि यह ब्लड अशुद्ध होता है, ठीक है। इसमें शुद्ध जाता है और इसमें अशुद्ध। They don't have to bear any pressure as the heart does not pump blood in veins. इसको, अ, हृदय के प्रेशर को सहने के लिए नहीं बनी होती हैं और इनको हृदय भी पंप नहीं करता है। इसमें पंप करता है, इसमें प्रेशर आता है आर्टरीज में और इसमें प्रेशर नहीं आता, ठीक है।
या सीधे बोलें तो इसको यह है, उन्हें कोई दबाव नहीं झेलना पड़ता है क्योंकि हृदय नसों में रक्त पंप नहीं करता है। आगे है इसमें that's why their walls are thin, यह इसलिए पतली होती हैं, इनकी दीवारें पतली होती हैं। वॉल्स मीन्स दीवारें पतली होती हैं। Veins contain valve which allow the flow of blood in one direction only. Veins में वॉल्व होते हैं जो केवल एक ही दिशा में ब्लड का प्रवाह करते हैं। The valve prevent the back flow of blood. Valve blood के पीछे प्रवाह को रोकते हैं। ठीक है, अब आता है आपका थर्ड कैपिलरीज। वीन्स में जो वॉल्व होते हैं वह क्या करते हैं कि ब्लड को, अ, बैक करने, जब जैसे ब्लड वगैरह बैक आता है तो उसको वो रोकते हैं। अब आता है थर्ड कैपिलरीज। कैपिलरीज को हिंदी में कहते हैं कोशिकाएँ। Sorry, When arteries reach an organs, they divide into very thin branches that spread throughout that organs to ensure delivery of pure blood to each cells of that organ. ठीक है, कोशिकाएँ जब आर्टरीज से किसी अंग तक पहुँचती हैं, कोशिकाएँ जब आर्टरीज किसी अंग तक पहुँचती हैं तो वे एक पतली शाखाओं में, तो वे एक पतली शाखाओं में, थिन मीन्स होती हैं पतली, ब्रांचेज मीन्स शाखाओं में, ठीक है, शाखाओं में विभाजित होती हैं, डिवाइड, विभाजित होती हैं, जो उस अंग में फैल जाती हैं ताकि उस अंग की एवरी कोशिका, यानी कि एवरी कोशिका का मतलब है प्रत्येक सेल्स को, एवरी सेल्स को शुद्ध ब्लड का वितरण कर सके, शुद्ध ब्लड, शुद्ध ब्लड पहुँचा सके। These branches are called capillaries. इन शाखाओं को कोशिका कहा जाता है। ठीक है, अब आता है सी नंबर हार्ट। ठीक है, हार्ट क्या होता है? हार्ट के ह्यूमन बॉडी में बहुत कार्य होते हैं। ठीक है, हार्ट को हिंदी में कहते हैं हम हृदय। ठीक है, देखिए, the heart is hollow muscular organs located in the chest cavity. हृदय एक खोखला, हॉलो मीन्स होता है खोखला, हृदय एक खोखला पेशी अंग है जो सीने की गुहा में स्थित है। चेस्ट मीन्स होता है सीना या छाती, छाती की कैविटी में उपस्थित है। It is slightly tilted toward the left side. यह बाईं ओर थोड़ा झुका हुआ होता है। It pumps blood to the lungs for removal of carbon dioxide and addition of oxygen to it. यह कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के अलावा ऑक्सीजन को हटाने के लिए फेफड़ों को रक्त करता या फेफड़ों को पंप करता है। It is sorry it also pump oxygenated blood to the whole body. यह पूरे शरीर में ऑक्सीजन युक्त रक्त को भी पंप करता है। ठीक है, अब आता है the human heart is divided into four chamber. मनुष्य का हृदय चार भागों में बटा हुआ होता है। Two chamber are present on the upper side and two on the lower side. दो चैम्बर तो ऊपर की साइड उपस्थित होते हैं और दो ही नीचे की side. The upper two chamber are called auricles and the lower ones. ऊपर के जो चैम्बर होते हैं उनको हम ऑरिकल्स बोलते हैं। The lower ऑन्स वेंट्री या वेंट्रिकल्स। ऊपर वालों को ऑरिकल्स और नीचे वालों को ventricles. Right the sorry right and left portion of the heart are separate through a thick thick septum septum right and left portion. दिल के या हृदय के दाएँ और बाएँ हिस्से को एक मोटी दीवार के माध्यम से अलग किया जा सकता है। ठीक है, दायां और बायां हृदय में एक दीवार टाइप की होती है जिससे दायां और बायां अलग-अलग किया जा सकता है। This is because the right portion of the heart is filled with deoxygenated blood and the left with oxygenated blood.
ऐसा इसलिए है कि ब्लड का, सॉरी, ऐसा इसलिए है कि हार्ट का दाहिना हिस्सा ऑक्सीजन युक्त होता है या ऑक्सीजन युक्त रक्त से भरा हुआ होता है, और बायां हिस्सा ऑक्स, सॉरी गलत हो गया, right and left portion of the heart are separate thick septum. ठीक है, ये तो हो गया क्लियर कि दो हिस्सों में बांटने के लिए एक मोटी लेयर होती है। दिस इज बिकॉज, यह इसलिए होता है कि राइट पोर्शन जो सीधा भाग होता है वह डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड से भरा हुआ होता है, और जो उसका बाईं ओर का जो हिस्सा होता है वह ऑक्सीजन वाले ब्लड से भरा हुआ होता है। Septum prevent mixing of blood between two sides of the heart. Septum दिल के दो पक्षों के बीच रक्त के मिश्रण को रोकता है। और जो सेप्टम या दाएँ और बाएँ को सेपरेट करने वाली जो दीवार होती है, ठीक है, जो एक दीवार है, वह क्या करती है कि दाएँ का ब्लड बाएँ में न जाए और बाएँ वाले का ब्लड दाएँ में न जाए, तो उन दोनों के ब्लड को मिलने से वह दीवार रोकती है। ठीक है। Ventricles have thicker walls and auricles. Ventricles में एरिकल्स की तुलना में मोटी दीवारें होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट पेज है आपका, आ, ये दे रखा है no more the heart a wonder organs. The human heart beats about 35 million times in a year and pumps about 1 million barrels of blood during an average lifetime. Lifetime. तो इसका मतलब है आश्चर्य अंग या मानव हृदय एक साल में, अ, 35 मिलियन बार धड़कता है और जीवन काल में लगभग 1 मिलियन बैरल रक्त पंप करता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पेज देखिए, ये आपकी ब्लड का डायग्राम दिया हुआ है, सॉरी ब्लड का नहीं, हार्ट का डायग्राम। ठीक है, internal structure of human heart, ये ह्यूमन हार्ट का दिया हुआ है। तो 4 valve are present in the heart of control the flow of blood. तो Four valve are present in the heart of control the flow of blood. तो रक्त के या ब्लड के प्रभाव को नियंत्रित करने के लिए हृदय में चार वॉल्व मौजूद होते हैं। Two of them are located between the auricles and ventricles on both the left and the right side, where the remaining two are located between the ventricles and the arteries leaving the heart. इनमें से दो बाईं और दाईं ओर दोनों ओर वेंट्रिकल के बीच स्थित हैं, जबकि दो शेष वेंट्रिकल और हृदय को छोड़ने वाली धमनियों के बीच स्थित हैं या आर्टरीज के बीच स्थित हैं। ठीक है, इस पार्ट में इतना ही। ठीक है, ज़्यादा लेंथी हो जाएगा फिर, और रिमेनिंग पार्ट की स्टडी हम सेकंड पार्ट में कराएँगे। ठीक है, इस चैप्टर के सेकंड पार्ट में। Okay student.